Friends, welcome to Shivakshi creations. आज हम इस लहंगे का ब्लाउज़ बनाएंगे, तो इसकी कटिंग और stitching की वीडियो लहंगे की हमने पहले ही अपलोड की हुई है।
आइए ब्लाउज की कटिंग करते हैं। तो ये हम बैक पार्ट निकाल रहे हैं। पहले बैक ओपन ब्लाउज़ है ये हमारा, तो आधा इंच हम हुकाई की पट्टी के लिए एक्स्ट्रा ले लेंगे। अब ब्लाउज़ की लंबाई लेंगे, तो ब्लाउज़ की लंबाई तैयार है हमारी पंद्रह इंच, तो सोलह इंच पर मार्किंग करेंगे हम। साढ़े पाँच इंच के शोल्डर ले लेंगे और छः इंच के आर्मोल ले लेंगे। यहाँ से भी साढ़े पाँच इंच ले लेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे। अब हमें यहाँ से आर्मोल का हाफ ले लेना है तीन इंच, और यहाँ से सीने का चौथाई भाग नौ इंच ले लेना है, दो इंच का मार्जिन ले लेना है। नीचे से कमर का चौथाई भाग लेना है पौने आठ इंच, एक इंच डाट के लिए ऐड करना है और दो इंच मार्जिन के लिए ऐड करना है। अब इन्हें लाइनों से मिला लेंगे। यहाँ हम आर्मोल की गोलाई दे देंगे और इसे कट कर लेंगे। बैक पार्ट को रखते हुए ही हमें फ्रंट पार्ट की भी मार्किंग करनी है। तो ये देखिए, ये हमारा बैक पार्ट कट हो गया है। अब हम इसे जो हुकाई की पट्टी का मार्जिन लिया था इसे फोल्ड करके पिंस लगा देंगे। क्योंकि हुक हमारे पीछे की तरफ है। और एक इंच नीचे एक्स्ट्रा ले लेंगे फ्रंट पार्ट के लिए। यहाँ एक सीधी लाइन बना देंगे। ये हम प्रिंसेस कट ब्लाउज बनाने वाले हैं। अब हम बैक पार्ट को यहाँ सेट कर देंगे। तो शोल्डर हमें बराबर ही लेने हैं बैक पार्ट के, बैक और फ्रंट दोनों के शोल्डर बराबर रखने हैं। यहाँ नीचे की तरफ एक इंच बढ़ा देना है बैक से और ऊपर की तरफ आधा इंच बढ़ा देना है आर्मोल के लिए। अब इन्हें इस तरह लाइनों से मिला लेंगे। अब इसे बैक पार्ट को हटा देंगे। अब आर्मोल के लिए हमें आधा इंच बढ़ा देना है और यहाँ से हम साढ़े छः इंच पर मार्किंग करेंगे और यहाँ से फ्रंट के लिए हम पाँच इंच पर मार्किंग करेंगे, आधा इंच अंदर जाके। इन निशानों को मिला देंगे। यहाँ आर्मोल के लिए गुलाई दे देंगे। अब यहाँ से हमें सीने का चौथाई भाग लेना है, उसमें आधा इंच प्लस कर देना है, यानी साढ़े नौ इंच पर मार्किंग करेंगे और दो इंच का मार्जिन।
अब हमें ऊपर से अपेक्स पॉइंट का निशान लगाना है तो नौ इंच में हम एक इंच प्लस कर लेंगे, यानी सीने का चौथाई भाग उसमें एक इंच प्लस करेंगे और यहाँ से सीने का दसवां भाग ले लेंगे, तीन पॉइंट छः इंच। नीचे से हम तीन इंच पर मार्किंग करेंगे और इन्हें लाइनों से मिला लेंगे। यहाँ से डेढ़ इंच पर मार्क करेंगे और प्रिंसेस कट का शेप दे देना है अब हमें यहाँ। यहाँ से इस तरह गुलाई दे देंगे। तो ये प्रिंसेस कट की शेप आ गई है हमारी। अब हमें कमर की मार्किंग देखनी है तो तीन इंच हमारा यहाँ से था। टोटल हमारी पौने आठ इंच की कमर है, एक इंच का सिलाई मार्जिन आ जाएगा तो पौने नौ इंच हो जाएगा और दो इंच का आगे सिलाई का मार्जिन रहेगा। अब हम इसे भी कट कर लेंगे। अब हमें नाप लेना है इन्हें, ये सात इंच आ रहा है, ये भी सात इंच है हमारा। तो बगल में हम यहाँ पर आधे इंची की शेप दे देंगे क्योंकि हमारा फ्रंट पार्ट बैक से थोड़ा बड़ा है। अब हम साइड से नाप लेंगे बैक पार्ट को रखते हुए। तो हल्का सा डिफरेंस आ रहा है, वहाँ से छटाई दे देंगे हम। ये देखिए, ये हमारे फ्रंट और बैक की कटिंग हो गई है। अब हमें स्लीव्स की मार्किंग करनी है तो इसके लिए हमने कपड़े को फोर फोल्ड कर लिया है। साढ़े दस इंच हमारी तैयार स्लीव्स हैं तो साढ़े ग्यारह इंच पर मार्किंग करेंगे हम। पौने चार इंच की हम यहाँ कैप हाइट ले लेंगे। अब यहाँ से और तिरछी लाइन पर साढ़े आठ इंच पर मार्किंग करना है हमें। ये सीने का चौथा ही भाग और उसमें आधा इंच कम कर देते हैं। अभी तिरछी लाइन का सेंटर निकाल लेंगे तो ये सवा चार इंच आएगा। आधा इंच ऊपर की तरफ जाएंगे। इस तरह से हमें स्लीव्स की शेप दे देनी है। या फ्रंट की शेप दे देंगे। अब नीचे मोरी की मार्किंग करेंगे। पाँच इंच मोरी के लिए लेंगे क्योंकि दस इंच की मोरी है हमारी टोटल और दो इंच का मार्जिन। अब इसे इस तरह से मिला देंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। साइड से खोल लेंगे इसे। अब एक्स्ट्रा कपड़ा यहाँ से जॉइंट कर लेंगे हम।
यहाँ हमें दो इंच का मार्जिन ले लेना है, यानी मार्जिन के लिए हम कपड़ा अलग से ऐड कर रहे हैं यहाँ। अब ये स्लीव्स भी हमारी कट हो गई हैं। अब इन्हें मेन फैब्रिक पर रखते हुए हमें मेन फैब्रिक को भी कट कर लेना है। तो सभी पार्टों को हम इस पर रखकर कट कर लेंगे। ये देखिए हमने सभी पार्ट्स को कट कर लिया है। फ्रंट, बैक, स्लीव्स सभी कट हो गए हैं ये। अब हमें पेपर पेस्टिंग लेनी है, उस पर हम गला ड्रॉ करेंगे। तो ये देखिए, ये पाँच इंच की हमने चौड़ाई की पेस्टिंग ले ली है डबल फोल्ड में। अब यहाँ से पौने तीन इंच पर हमें गले की चौड़ाई लेनी है, फ्रंट का गला ड्रॉ कर रहे हैं हम, और सात इंच की हमें गले की गहराई लेनी है। एक बॉक्स बना लेंगे। अब हमें यहाँ गले की शेप देनी है, तो हम यहाँ पान गला ड्रॉ कर रहे हैं। ये देखिए, इस तरह का गला ड्रॉ किया है हमने। आप चाहें तो नौकिया थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। अच्छे से गुलाई दे दें। अब हम एक एक इंच का मार्जिन ले लेंगे चारों तरफ से। अब इसे बाहर वाली लाइन पे से हमें कट कर लेना है। तो ये तो हमारा फ्रंट का गला हो गया है। अब हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो पहले तो हम पेस्टिंग को स्ट्रेट कर लेंगे। अब हम आधा इंच हुकाई की पट्टी के लिए भी हम मार्किंग करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमने पेपर पेस्टिंग ली है। अगर हमने टाइट वाली बुकरम ली होती तो हम ये पट्टी कट नहीं करते। तो आधा इंच हमने निकाल दिया है, साढ़े दस इंच हम गले की गहराई रखेंगे, तीन इंच हमने गले की चौड़ाई ली है नीचे से, ऊपर से वही पौने तीन इंच लिया हमने। अब एक बॉक्स तैयार कर लेंगे और यहाँ पर भी हम पान गले की शेप दे लेंगे। आप चाहें तो राउंड भी या और कोई भी नेक यहाँ बना सकते हैं। अब इस पर भी हम बाहर की तरफ एक एक इंच पर मार्क कर लेंगे। अब बाहर वाली लाइन से हमें इसे कट कर लेना है। तो ये हमारे गले की कटिंग हो गई है। अब हमें इन्हें बीच में से कट कर लेना है बैक पार्ट, क्योंकि अलग अलग है हमारे। अब हमें पेस्टिंग पर इन मार्कों को दूसरी तरफ भी ले लेना है। तो ये देखिए, इस तरह से हमें दूसरी तरफ भी मार्क कर लेना है। इसी तरह से बैक वाले गले पर भी कर लेंगे हम।
ये देखिए, ये हमारे गले कट हो गए हैं। अब हमें पेपर पेस्टिंग को हमारे अस्तर के ऊपर चिपका लेना है। इसी तरह से तो हमें बैक के दोनों पार्टों पर चिपका लेना है और इसी तरह हमें फ्रंट पर पेस्ट कर लेना है। तो ये देखिए, इस तरह से हम सभी पर चिपका लेंगे। तो हमने ये चिपका लिए हैं। अब हमें जो फ्रंट में प्रिंसेस कट था उसकी शेप दे देनी है। इस तरह से कट कर लेंगे इन दोनों पार्टों को। तो ये हमने कट कर लिए हैं। अब हमें गला कट करना है यहाँ। तो यहाँ चौथाई चौथाई इंच का मार्जिन रखेंगे हम और इसे यहाँ से कट कर लेंगे गले को। इसी तरह से हमें बैक में भी गला कट कर लेना है पेपर पेस्टिंग पर। चौथा इंच का मार्जिन रखना है हमें जो हमने मेन मार्किंग की है उससे। ये देखिए इस तरह से अब इन्हें कट कर लेंगे। हम इन पर सीधी सिलाई भी लगा सकते थे, लेकिन हमें यहाँ गोटे वाली लेस अटैच करनी है तो इस वजह से हम गले को यहाँ कट कर रहे हैं, नहीं तो हम सीधा इसे मेन फैब्रिक पर अटैच कर लेते हैं। तो इनविजिबल लेस लगा रहे हैं हम यहाँ पर। तो ये देखिए हमने गोटे वाली लेस ले ली है और इसे जो ट्रायंगल हैं उन्हें अंदर की तरफ करते हुए इस तरह से सीधी लेस लगाई है ये। जब हम इस पर अस्तर रख के पलटेंगे तो ये हमारी बिल्कुल सही आएगी। ये देखिए, अब हमें इस पर अस्तर रख लेना है और जो हमने सिलाई लगाई है लेस की, उसके ऊपर ही हमें सिलाई लगा देनी है। ये देखिए, ये हमारी सिलाई लग गई है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक ऐसे कट कर देंगे। अब इसमें छोटे-छोटे से कट्स लगा देंगे और गले को पलट लेंगे। अब ये देखिए, बिल्कुल जो गोटा की किनारी है ये हमारी गले पर बहुत अच्छे से बैठी हैं। पूरी लेस हमारी गुम हो गई है, सिर्फ ट्रायंगल्स बाहर निकल रहे हैं। तो अब इसकी साइड से भी पैकिंग कर लेंगे दोनों पार्टों को जोड़ते हुए। अब हमें इसकी कटोरियाँ ले लेनी है। एक्स्ट्रा कपड़ा ऐसे कट कर देंगे। अब ये देखिए, कटोरियों को आमने सामने रख लिया है। अब इन पर हमें सिलाई लगानी है, तो एक पर हम लगा के बताते हैं। ये देखिए, कटोरियों की सिलाई लग गई है। एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। इसी तरह से हमने दोनों कटोरियाँ रेडी कर ली हैं। अब इन्हें ब्लाउज में अटैच करेंगे, तो नीचे से रखेंगे हम इन्हें और इस तरह से अटैच कर देंगे।
यहाँ पर डबल सिलाई लगानी है हमें कटोरियों को स्टिच करते हुए। तो दोनों कटोरियाँ हमारी अटैच हो गई हैं। अब हमें बैक पार्ट रेडी करना है तो इस पर भी हम इसी तरह से लेस लगाएँगे। पूरे गले पर हमें लेस अटैच कर लेनी है। इसी तरह से दूसरे पार्ट पर भी कर लेनी है हमें। अब इसे कट कर देंगे। अब हमें मेन फैब्रिक पर इसे रखते हुए अटैच करना है। तो सबसे पहले हम एक पॉइंट अस्तर को बाहर की तरफ निकालेंगे और इसे अटैच कर लेंगे मेन फैब्रिक को। अब हमें यहाँ पर मेन फैब्रिक को एक पॉइंट ज़्यादा लेना है। जितना हमने नीचे अस्तर एक्स्ट्रा निकाला है उतना मेन फैब्रिक को हमें ज़्यादा लेना है। इस तरह से चढ़ा के रख देंगे इसे और पूरे गले पर सिलाई लगा लेंगे। यहाँ हमने सिलाई लगा दी है। अब एक्स्ट्रा कपड़ा ऐसे कट कर देंगे और इसमें छोटे छोटे से कट्स लगा देंगे। अब हमें इसे पलट लेना है। अब हम गले पर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए हमारी गले पर सिलाई लग गई है। अब नीचे की तरफ हम मार्जिन को अस्तर की तरफ कर देंगे और यहाँ अस्तर के ऊपर एक सिलाई लगा देनी है हमें मार्जिन को अस्तर की तरफ करते हुए। ये सिलाई लग गई है हमारी। अब हमें यहाँ साइड में भी सिलाई लगा देनी है हुकाई की पट्टी के लिए। यहाँ हमें आर्मोल की साइड से अभी खुला रखना है क्योंकि अब हम फ्रंट को जॉइंट करेंगे बैक में। तो ये देखिए हमें इस तरह से रखना है शोल्डर्स को। ये जो पार्ट हमने खुला रखा है तो ये हम मेन फैब्रिक के ऊपर इस तरह बीच में फ्रंट पार्ट को रखेंगे और फिर अस्तर को इसके ऊपर फोल्ड कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। अब इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे और एक सिलाई और लगा देंगे। तो ये बहुत ही फिनिशिंग से हमारे शोल्डर जॉइंट हुए हैं, ये देख सकते हैं आप। तो इसी तरह से अब ये जो पार्ट रह गया था इसे हम पैक कर देंगे, एक्स्ट्रा कपड़ा इसे कट कर देंगे। इसी तरह दोनों शोल्डरों को हमें जॉइंट कर लेना है। तो ये दोनों शोल्डर हमारे जॉइंट हो गए हैं। अब हमें हुक और हाई की पट्टी अटैच करनी है। तो इधर हम हुक की पट्टी लगा रहे हैं, इसके लिए हमने नीचे से कपड़े को पहले फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ भी ऊपर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे कट करके फोल्ड कर देंगे।
अब इसे अंदर की तरफ़ इस तरह पलट देंगे और ऊपर यहाँ एक सिलाई लगा देंगे। अब इसे एक और बार अंदर की तरफ़ फोल्ड कर देंगे। एक्स्ट्रा कपड़ा को कट कर दिया है। अब इस पट्टी की हमें अंदर की तरफ़ तुरपाई कर देनी है। अब हम हाई वाली पट्टी लगाएँगे तो इसके लिए हमने पट्टी को फोल्ड कर लिया है और उल्टी साइड से रखेंगे इसे। जितनी भी एक्स्ट्रा पट्टी है इसे कट करके फोल्ड कर देंगे। अब इस पट्टी को हमें डबल फोल्ड करना है और ऊपर की तरफ़ टर्न कर देना है इस तरह से। अब इस पर हमें यहाँ डबल सिलाई लगानी है। एक सिलाई लगाएँगे, फिर एक पैर की दूरी पर एक और सिलाई लगानी है हमें यहाँ। तो ये हमारी हुक और आई की पट्टी रेडी हो गई है। अब हमें स्लीव्स रेडी करनी है हमारी। तो इसके लिए हमने मेन फैब्रिक के ऊपर अस्तर को इस तरह से रख लिया है और एक एक पैर की सिलाई लगा ली है। अब इसे टर्न कर लेंगे और इधर ऊपर भी एक सिलाई लगा लेंगे। अब हम यहाँ भी एक मोटी टाँकों वाली सिलाई लगा देंगे। अब इसमें जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे कट कर देंगे। इसी तरह से हमें दोनों स्लीव्स को रेडी करना है। इन पर अब हम बॉर्डर लगाएँगे। तो हमने जो लहंगे में यूज किया था बॉर्डर, वही बॉर्डर हम इसमें लगाएँगे। तो इसकी पट्टियाँ हमने रेडी करके रखी हुई हैं। ये देखिए इस तरह से बॉर्डर है ये। तो इस लेस को अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे इस तरह से और यहाँ अटैच कर देंगे कॉर्नर पर इसे। यहाँ भी हमें लेस को अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है इसे। केवल हमारे जो ट्रायंगल हैं ये बाहर निकलेंगे। अब ये लेस भी अटैच हो गई है हमारी। दोनों स्लीव्स को इसी तरह रेडी कर लेंगे। ये देखिए हमारी दोनों स्लीव्स रेडी हो गई हैं। अब इन्हें हम ब्लाउज पर अटैच करेंगे। तो जो छटाई वाला पार्ट है फ्रंट पार्ट, उसे हमने फ्रंट पर अटैच करना है और बैक वाले पार्ट को बैक पर अटैच करना है। तो ये स्लीव्स हमारी बिल्कुल बराबर आ रही हैं। तो हम इसी तरह से दोनों स्लीव्स को अटैच कर लेंगे।
तो ये देखिए, ये हमने दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अब हमें बैक की डाट बनानी है, हमने बैक में अभी डाट नहीं बनाई है। तो बैक की प्लेट्स डालकर रेडी कर लेते हैं हम। इसी तरह से हम दूसरी प्लेट को भी डाल लेंगे। अब हमें आगे की तरफ कमर पट्टी लगानी है, तो इसके लिए हमने पट्टी को एक तरफ फोल्ड करके रखा हुआ है। अब इसे इस पर अटैच कर देंगे। एक्स्ट्रा पट्टी है, इसे कट कर देंगे। अब मार्जिन को अस्तर की तरफ करते हुए एक सिलाई लगा देंगे। पट्टी की तरफ किया है हमने यहाँ मार्जिन को। अब इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और यहाँ पे मोटे टाँकों वाली सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर हमें तुरपाई करनी है। अब यहाँ दोनों कॉर्नरों को मिलाते हुए हम साइड की सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ सीधी तरफ से सिलाई लगा रहे हैं हम, जिससे ये सिलाई हमारी गुम हो जाएगी। एक्स्ट्रा कपड़ा है, इसे कट कर देंगे। तो इसी तरह से हमें दोनों तरफ सिलाई लगा लेनी है। अब इसे पलट लेंगे और यहाँ कॉर्नर पर एक पैर की दूरी से सिलाई लगा देंगे और जो पहले सिलाई लगाई थी हमने वो हमारी गुम हो जाएगी। अब हमें फिटिंग की मार्किंग कर लेनी है। तो इसके लिए कमर को नापना है हमें सबसे पहले। तो रेडी कमर थी हमारी इकतीस इंच, ये आ रही है हमारी सैंतीस इंच, तो छः इंच एक्स्ट्रा है, तो चारों तरफ हमारा डेढ़ डेढ़ इंच का मार्जिन आ जाएगा। तो साइड से हमें डेढ़ इंची पर मार्क कर लेना है। दस इंच की हमारी मोहरी है तो पाँच इंच पर मार्क कर लेंगे हम। यहाँ से डेढ़ इंच पर मार्क कर लेंगे, यहाँ से भी डेढ़ इंच पर मार्क कर लेंगे। अब फिटिंग की लाइन बना लेंगे यहाँ। इसी तरह से हमें दोनों तरफ फिटिंग की मार्किंग कर लेनी है। अब यहाँ फिटिंग की सिलाई लगा देंगे। अब एक पैर की दूरी पे हमें एक और सिलाई लगा देनी है। यहाँ हमें इसी तरह से दो से तीन सिलाई लगानी है। एक और सिलाई लगा देंगे। इसी तरह से हमें दूसरी तरफ भी फिटिंग की सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए हमारी फिटिंग की सिलाई लग गई है।
अब हमें इसमें डोरी अटैच करनी है। तो इसके लिए हम ऊपर से चार इंच पर मार्क करेंगे।
अब यहाँ डोरी को अटैच कर देंगे और पक्का कर देंगे। इसी तरह से हमें दूसरी तरफ़ भी डोरी अटैच कर लेनी है। अब हमें डोरी में लटकन लगानी है तो उसके लिए हमने चौकोर पीस कट कर लिए हैं तीन। दो तो हमने बॉर्डर के कलर के लिए हैं और एक हमारा ब्लाउज के कलर का लिया है। तो सिंपल ट्रायंगल वाली लटकन लगा रहे हैं हम यहाँ। अब इसमें बीच में रेड कलर वाला लगा देंगे, मैरून कलर वाला है जो ये। अब फिर से एक ग्रीन कलर का लटकन लगा देंगे। अब ये देखिए, ये ब्लाउज हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.